Ladakh में फुल स्टेट की मांग, सोनम वांगचुक का दावा, लोग खुश नहीं। Ladakh में बहाल हो लोकतंत्र, हम पहले के हालात में ज्यादा खुश थे। जी हां, केंद्र शासित प्रदेश Ladakh में दोबारा पुरानी व्यवस्था को शुरू करने की मांग की गई। ये मांग किसी और ने नहीं बल्कि सोनम वांगचुक ने की है, जिन्होंने बीते पांच दिनों से अनशन किया हुआ था। उन्होंने पांच दिनों तक खुले आसमान के नीचे अनशन किया। अब उन्हों एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वो अपनी बात कहते नजर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि यूटी राज्य से पहले की व्यवस्था ज्यादा अच्छी थी।
दी। हालांकि हमें लगता है कि ये रोक उन्होंने मेरी सुरक्षा या हिफाजत से ज़्यादा अपने मिसमैनेजमेंट को छुपाने के लिए क्यों किया, क्योंकि मेरी आवाज़ फिर ज़्यादा लोगों तक, और फिर Ladakh में ये तीन साल से ये जो यूटी का प्रशासन रहा है वो काफ़ी नाकामयाब रहा है। लोग बहुत दुखी हैं हर तरफ, क्योंकि यहाँ नौकरियाँ बारह हज़ार की उम्मीद दिलाई थी, मगर ढाई सौ तीन सौ ही हुए हैं, जिसमें से पुलिस में ज़्यादा हुए, जो कि कोई अच्छी बात नहीं है, क्योंकि वो दमन प्रदर्शनों को जो लोगों की गुस्सा है उसको दबाने में ही काम आएगा। लोगों को और नौकरियां नहीं मिली है। जो ज़मीन पर हक था स्थानीय काउंसिल्स का वो भी अब डाइल्यूट होता जा रहा है। तो हर तरह से विकास पहले से भी कम हुई है। जो यहाँ बजट आता है छः हज़ार करोड़ का, उसका सत्तर प्रतिशत मुझे बताया जाता है कि वापस चला जाता है, लैप्स हो जाता है। और वैसे भी उसका आठ प्रतिशत ही जनता के चुने हुए प्रतिनिधि करते हैं हिल काउंसिल के ज़रिए, और हिल काउंसिल को आठ परसेंट मिलता है, बाकी सारा एक प्रशासक जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उनके हाथ में। अब वो कितना खर्चें और उनको क्या पता जनता के दुख दर्द क्या है। तो इसलिए अब तंग आकर एक तो प्रबंधन से, मैनेजमेंट या मिसमैनेजमेंट से, दूसरा लोकतंत्र ख़त्म हो गया है, यहाँ कोई चुने हुए प्रतिनिधि रहे ही नहीं। पहले तो चार एम एल एज़ और दो एम एल सीज तो होते थे कश्मीर में भी, अब वो ज़ीरो हो गया है, कोई से नहीं है Ladakh का विकास हो। एक आदमी जो कि Ladakh को समझते भी नहीं है क्योंकि कहीं और से आते हैं, जब समझते हैं दो तीन साल में तो वो बाहर चले जाएंगे और कोई नया समझने को आएंगे। तो ऐसे में बहुत <coughs> कुप्रबंधन होने वाला है। तो इसलिए अब लोग परेशान होकर फुल स्टेटहुड का मांग कर रहे हैं। वैसे भी यूटी विद लेजिस्लेचर मांगा था, कभी यूटी विदाउट लेजिस्लेचर नहीं मांगा था। अब तो लोग फुल स्टेटहुड मांग रहे हैं, और मांगे भी क्यों ना, क्योंकि जब जम्मू कश्मीर को फुल स्टेटहुड दोबारा बहाल करने की बात की गई तो Ladakh को क्यों नहीं? Ladakh में भी लोकतंत्र होनी चाहिए। एक तरह से Ladakh तो जैसे गवर्नर्स रूल में चला जाता है कोई स्टेट दो महीने पाँच महीने के लिए, Ladakh तो अब <coughs> परमानेंट गवर्नर रूल में है, यहाँ किसी का कोई नहीं चलेगा, एक प्रशासक चलाएगा, ऐसा हालत हो चुका है। तो दूसरा मांग अब जनता का ये हो चुका है फुल स्टेटहुड।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।